कि क्या है यह लोग अप मैद्ध है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की परफेशन भी बहुत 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 बैतर तरीके से चल रही होगी दोस्तों जैसा आपको पता है कि हम लोग टाइम और ये चैप्टेर को पढ़ रहे हैं जिसमें हम लोगों लगबग 5-6 तरीके के questions टाइप को देख लिए हैं आज हम लोग इसी करम में आज type 7 के questions के साथ आपनों के साथ रूबरू हैं और जिसमें हम लोग देखेंगे आज की इसमें question जो आता है वो बहुत ही महतपूर यह पूरू सिस्तरी और बच्चों पर आधारी जो प्रस्म आत जिस्ट कोंट से काफी महतपूर है और यह समझ आपके अंदर होनी बहुत ज़रूरी है तो आज देखते हैं दोस्तों कि कैसे इस्तरी पूरू सो और बच्चों के बारे में पर आधारी प्रस्म कैसे आते हैं कारह और समय के chapter में तो देखे इसमें होता क्या है, इसके प्रस्टों को कैसे साल्ब किया जाता है ये तमाम सारी चीजें आज हम लोग type 7 के वीडियो में देखेंगे question दिया हुआ है, एक question को पले लेते हैं, फिर इसको समझने की process करते हैं, कैसे प्रस्टों को कैसे हम साल्ब करेंगे कह रहा हैं 10 आदमी अथवा 20 इस्तिरियां यानि कि या तो 10 वेक्ति काम कर रहे हो या 20 इस्तिरियां काम कर रहे हो किसी काम को 13 दिन में पूरा करते हैं तो 24 आदमी और 17 इस्तिरियां उसके दुगने काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे जो आप लोगों ने टाइप पहला देखा था इसके वो उसमें कोश्चन जो था सेम उसी तरह के पैटर्ण पे कोश्चन है बस अंतर इस प्रस्वन में क्या आपको दिख रहा है कि यहां पर 20 आदमी अथवा 10 आदमी अथवा 20 इस्तरियां दे रहा है और बाकी चीजें वही कह रहा है तेरा दिनों में काम पूरा करते हैं और 24 आदमी 17 इस्तरियां तो यानि कि यहां पर आदमी और इस्तरियां दे रहा है और काम को एक दिन में या दूना काम जो है दूने दिन में दूना काम हो रहा है कुछ इस्तरी और पुरुसों की संख्या को लेने के बाद में पहले क्या था कि कुछ व्यक्ति कुछ घंटे काम करते थे और एक कोई काम करते थे फिर कुछ व्यक्ति कुछ घंटे काम करते थे तो दुगना काम करते थे इस तरह का प्रस्मस में था यहां पर सिर्फ क्या इस्त्री और पूरुस इसमें जोड़ दिया गया है और तो इसमें करना क्या होगा या तो इस्त्रीयों को पूरुसों के बराबर बना ले मलब उसकी मलब किसी एक फार्मेंट में चेंज कर लेना होगा जैसे यहां पर इस्त्रीय तो पूरुस किसी काम क की दो दी गई हैं पूरूस इस्तरियां दोनों दी दी गई हैं तो यह तो पुरूसों को तरियों में जुआ है चाथा की योंकि पारीज है कारा है दस आदमी अथवा 20 इस्तिरियां यानि किसी एक कुमान करके तो आप कुश्चन को आगे सालब करेंगे कि दोनों को लेकर तो सालह हुआ है ना जैसे बीस ड़स आदमी किसी काम को तेरा दिनों में करते हैं यह मानना या तो होगा आपको या तो मानना होगा 20 इस्तिरियां किसी काम को 3 दिनों में करती हैं समझ गया होंगे बात को तो आगे के इस्तिरियों में कर लीजे या तो इसे पूर्सों में convert कर लीजे समझ गया होंगे concept को इसी concept पर question को करेंगे formula जो पुराना था वही formula है पहले वाक्य का गुड़नफल बटे पहले में जो है गुड़नफल के द्वारा जो काम प्राप्ति हो रहे एक काम दो काम जितना अभी काम हो वह होगा ठीक है पहले का पहला वाक्य का कार है वह अपको प्राप्त होगा दूसरे में फिर वही चीज होगी दूसरे वाक्य का गुड़नफल बटे दूसरे का वाक्य का कार आपको करना होगा चलिए यह देखतें कैसे करते हैं तो इसमें देखे नहीं क्या होता है कि इसमें कुछ चीज़ें आपको निकालनी होती है, जैसे एक पहला वाक्य की तचर पे लेंगे पिर दूसरा वाक्य करेंगे, दोनों का आपको गुरनफल कर लेना होगा और कारे बटे में कर देने होंगा। पहले वाले गुड़नफल का कारे नीचे कर देना होगा जितना कारे हुआ है बटे कर देना होगा मतलब और फिर दूसरे वाले कारे का गुड़नफल के बटे जितना कारे हो पा रहा है यह करना होगा तो देखिए पहले वाले में क्या है दस पुरुस बीस इस्तरियां या किसी काम को जो कर रही हो क्या तेरा दिनों में कर रहे हैं तो काम को आपको करने के अगर हम देखें कि अगर हम इसको देखने से आप समझने कोशिज करिए गजरा कि यानि कि यहां पर दस पुरूस काम कर ले रहे हैं तेरा दिनों में काम पूरा कर ले रहे हैं और उसी में उस ले लिए यानि कि दस दूनी बीस यानि कि महिलाएं दूनी लग रही है महिलाएं उसकारी को पूरा करने में दूनी महिलाएं लगानी पड़ रहे हैं और अगर महिलाओं की संख्या में पूर्सों में करेंगे तो फिर महिलाएं क्या हो जाएंगी दूनी हो जाएंगी मतलब काम पर इस तरफ महिलाएं के चाहिए आपको देखनी होंगी यानि कि यहां पर एक पुरुस बराबर या को रहा है इस करा से 10 पुरूस, 10 पुरूस हो जाएगा तो कितना हो जागा, 20 महीला हो जाएगी या निस्तरिया हो जाएगी समझ गया हमें बात को आप concept तो यह चीज concept है, अब करना क्या होगा बस, फार्मूल आपके पास पहले से है सारे question अब आपको समझ में आ गए होंगे देखे क्या करना है, अब हम लोग बान के करेंगे किसी एक में, चाहे इस्तरिया पुरूस में जो कहिए मैं माल लेता हूँ, मैं माल लेता हूँ इस्तरियों की संक्या, इस्तरियों की आधार पर हमको question करना होगा, तो कर लेते हैं और क्स तुरीयों क्या रहर पर तो यहां पर क्या पहले वाले concept में यानि कि 20 बीस इस्त्रियां किसी काम को कितने दिनों में कर रही है 13 दिनों में कारी कर रही है इंटू 13 हो जाएगा क्योंकि दोनों का गुरणफल है 13 हो गया बटे में क्या हो जाएगा कितना काम हो एक काम हो रहा है ठीक है फिर इस फर्मूले पर हम कर रहे हैं पूरी तरह से जो पहले पिछले वीडियो पिछला जो टाइप था से मुझी टाइप पे दूसरे वाक्ति में क्या कह रहा है अब यहां पर कह रहा है आदमी मतलब पुरूस हो गया 24 पुरूस कह दे रहा है यहां तो हम लिख लेते हैं 24 पूरूस कर दे रहा है प्लस क्या कर रहा है और तेरा इस्तिरियां प्लस तेरा इस्तिरियां सारी सत्रा इस्तिरियां है सत्रा इस्तिरियां ठीक है सत्रा इस्तिरियां इसको ब्रेकड में कर लीजिए और इसके बाद में क्या कर रहा है सत्रा इस्तिरिय को समझ में अरा यहां को दिकक्षत हो नहीं है ना देखेंगेहशыми नहीं कहांँ आप 20 हिस्तिरियों में तो जो पुरुसों की हो लिखत करेंगे तो किसी काम को तेरा दिनों में कर रहे हैं काम कितना हो रहा है एक कारी की प्राप्ति हो रही है ठीक है तो यह क्या हो रहा है पहले वाक्य का गुड़न फल यहां तक का तो पहले वाक्य का गुड़न फल ठीक है बटे में पहले वाक्य का पहले वाक्य के दौरा किया गया कारे तो पहले वाक चल करकbert कर लेंगे पूरुसों को इस्तुरियों में बदलेंगे अनि टू क्या होगा हमें ग्यात नहीं है यह जोरों को कितने दिनों में किया जाए अवह हमें पता नहीं है लेकिन काम दूग नहों कहीं आतरा है तो यानिकी क्या हो जाएगा 24 इंटू 2 कर देंगे क्योंकि इस्तुरियों की संख्या में कनवाट परेंगे तो यह क्या हो जाएगी 24 इंटू 2 बरावर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा इस्तुरियां हो जाएगी प्लस 17 इस्तुरियां इतनी बात तो समझ में आ रही है ना बाबू इस्त जुनी का क्या होगा 48 तो 48 अब क्या इस्तिरियां हो गए प्लस कितना 17 इस्तिरियां पहले से थी तो यह 48 ब्लस 17 इंटु एक्स बटे 2 हो जाएगा कोई दिक्कत तो बिल्कुल नहीं हो जोगी आपको आगे देखिए स्टेप को अब क्या करते हैं 20 इंटु 13 बटे 1 बराबर क् अगर आप एड करेंगे 87 15 हो जाएगा और 4 और एक 5 और एक 6 65 इंटु एक्स बाइटू ठीक है अब एक्स का मान हमें निकालना होगा आईए स्टेप हम यहां आगे कर ले रहा हूं इसको मैं ठीक है यहां पर क्या है अब इसको अगर आप देखेंगे एक्स का मान हमें करना यहां था है तुट पक्ष में कर दीजिए तो क्या हो जाएगा 65 एक्स बराबर क्या हो जाएगा इसके साथ गुर चणा जाए गाए 20 इनन टू 13 इन टू बटे अगर X का मान जब निकालना होगा, तो 20 इंटु 13 इंटु 2 बटे 65, ठीक है, 65 हमारा निकल किया गया, अब इसको हम काट देते हैं, ठीक है, किस से कटेगा, 5 से काट के देखते हैं हम लोग, 5 ओक के 20 हो जाएगा, 5 एक नम 5 हो जाएगा, 5 के आई 15, 13 हो गया, यानि कि मतलब 4 दुनी के 8, यानि X बराबर क्या हो गया बिटा, 8 हो गया, 8 क्या निकल कर किया आया, कोश्चन में क्या था, काम कितने दिनों में होगा, तो 8 दिनों में होगा, समझ गए होंगे वाद को आप लोग, मैंने बड़ा सरलता से प्रयास किया, कि ये बहुत कॉंसेट समझते हुए, आप कोश्चन को कर लें, और I hope आप कॉंसेट को समझ गए होंगे, कि X कमान निकालना है, यानि कि इस्तिरियों की संख्या, या तो पूर्सों के वराबर कर लीजे, या पूर्सों को इस्तिरियों के वराबर कर लीजे, यानि किसी एक कमान, यानि कि कितने पूर्स पर कितने इस्तिरियां काम कर रही है, ठीक है, तो उसको आपको निकालना होगा, जैसे यहाँ पर इस्तिरियां दी थी, यह तो उसका अध्धा निकल करके आता है यहां पर यह सरल था कि एक पुरुस पर दो महिला हो रही है तो जो पुरुसों की संख्या उसको सीडेम कर लेते हैं इंटू कर लेंगे तो हम जब हम यहां हुआ ह में तो यह ठीक्ते अपने में गृषन जा सुंख्या-था आप और that कोश्क singers on , program के क्ने में टैक्षिट पुरुस सक6 लड़ के एक काम को 20 दिन में कर लेते हैं कोई एक काम है विस में कर लेते हैं कौन 4 पुरुस भाई लगते हैं और 6 बच्चे लगते हैं लड़के लगते हैं तो 20 दिनों में काम पूरा कर लेते हैं तो 6 पुरुस 11 लड़के उसे कितने दिनों में करेंगे ठीक है उसे कितने दिनों में करेंगे ठीक है उसे कितने दिनों में पूछ रहा है कि उसे कितने दिनों में कर लेंगे ठीक है यानि इसका मान देना है दूसरे का मान बराबर करना है आपको ठीक है तो यह चीज आपको देखनी है कैसे को को स्थिति बनानी होगी जो पिछले को स्थिति बनानी होगी जो पिछले को स्थिति बनानी होगी जो पिछले को स्थिति को लड़कों की संख्या में convert कर लेते हैं ये थोड़ा असान हमागे लिए रहेगा फार्मूला बेलकुल यही रहेगा इसी फार्मूले पर हमें questions को आगे देखना होगा ठीक है तो 20 दिन में काम कर लेते हैं यहां पर आपका मतलब हो गया यानि की चार पुरूस हो जाये और पुरूस हो ऑफछीश ओं परूस हो जाया। यह फार्मूला आपको बनेगा लेकिन हमें निकालना है पुरूसों की संख्या को कनवर्ट कर लेना है बच्चों की संख्या में यह बच्चे कितने लगें लिरके कैसे लगेंगे तो एक पुरुस बराबर क्या हो जाएगा अगर यह मान दे रहा है एक पुरुस बराबर क्या हो जाएगा एक पुरुस अगर हम देखेंगे चार पुरुस बराबर क्या रहा है तो हमोग क्या कर लेंगे दोग दो आइगा निकालना है हम लोगों का तो यह इसको स्रल कर देंगे चुकि सम्धिट है तो कड़ जाएगा तो 2 दूनी के 4 हो जाएगा 2 त्याई 6 यानि 1 पुरुस बराबर हो जाएगा एक पुरुस बराबर हो जागा तीन बटे दो लड़के तीन बटे दो लड़के बस हमारा मान निकल गया बस सवाल हमारा हो गया साल कुछ भी हमें नहीं करना है अब कोश्चन को हमको इसी पर रख देना है अब करना क्या है हमको यानि कि अब हमको निकालना है question में कह रहा है चार पुरुस च्छे लड़के या च्छे लड़के किसी काम को किसी काम को 20 दिनों में कर लेते हैं किसी काम को 20 दिनों में कर लेते हैं तो हम लड़कों पर कर लेते हैं तो 6 लड़के काम कर रहे हैं कर रहे हैं 20 दिनों में काम कर रहे हैं और काम कितना हो रहा है एक काम हो रहा है ठीक है पहले कमान हो दूसरे में आए दूसरे में क्या कह रहा है छह पुरुस यहां पर कह रहा है छह पुरुस ठीक है छह पुरुस ठीक और क्या कह रहा है लड़के 11 लड़के प्लस 11 लड़के एह हो रहा है, गयारर लटके हो रहे हैं, छेब Trails, तो प्रूस फिल्क हो, अब क्या कह रहा हैं कि लड़के उसे कितने दिनों में करेंगे, फिर यानी कि इसका मतलब यह कही काम है, वो भी Fach में सैम काम की बात कर रहा है, करेंगे यानी कि इसका मान X collective 1 बटे X कर दिया जाएग इसको ठीक है यही चीज़ है यही काम करने के लिए आपको सिदे करना है अब करना क्या है सीधे सीडे सीग इसको कनवाट कर ले न बसा आपको करा क्या है 6 into 20 बटे01 बराबर ऐसे कर लेंगे या 6 जो है इसको कनवाट हुं इंट्रॉ एक हो जाएका मान जो दे रहा हैं ऐसी थे में कर लो बटे एक कर देंगे एक अब saji deane भ़ाबर कारेंगे corresponds देखिए अब यही से सरव्प करेंगे तो दो ती यह जाएगा तो तीन हो जाएगा तीन तीरी कन्व σवा इन बात अब बटेए एक कर लिजिए इंटू 20 बराबर कितना हो जाएगा 20 इंटू X हो जाएगा बटे क्या है इसमें भी बटे एक है इसमें भी पूरा श्टेप चुकि जो प्रक्रिया दे रहा है सेम उसी स्टेप पर हम लोग करेंगे ठीक है आए आगे देखते हैं इसके आगे आजाएगा समझ रहें बात को तो क्या हो जाएगा 20 x बराबर आपका हो जाएगा 20 into 6 या 6 into 20 कुछ भी कर सकते हैं इसका तिरिया गुड़ा कर देंगे इसका इधर तिरिया सभिनेंगे यानी कि मिलाज घुलाल Dentill कई बने कुल टोटल 10 यह जो परएखे적 जो काम ँदिनों में कर रहे थे वही हैं में किटे में कर लेंगे तो को परिवर्त्तित कि या नोओन लगों की यानि कि जो 6 पुरूस है वो 9 लड़कों के बराबर काम करेंगे और 11 लड़के पहले से दिये हुएं तो 9 और 11 20 लड़के हो गए यानि कि 20 लड़के अब काम करने लगे 6 पहले वाले काम को क्या किया था 6 लड़कों ने काम किया था जो कि 20 दिनों में 20 दिनों में का कर रहे थे ठीक है 6 लड़के मिलकर कि 20 क्यम को कूरा कर रहे किसी एक काम को थो 20 क्यूं को किते दिनों में पूरा कर लेंगे तो शी कम को चेह आइक वप दोस्तों समझ में आ गया होगा आपको बहुत इस टरीके से बड़ा ही सरल ट्राइप का कोसिन था आपका जो की कि आपको questions बिला हुआ है और आपको बिल्कुल कहीं से भी कोई असुविधा नहीं हुई होगी questions को समझने में ऐसे ही दोस्तों मेनत करते रहिए और किसी भी chapter का ऐसा कोई भी chapter अभी तक हम लोगों नहीं पढ़ा उमीद करता हूं कि जो आपको समझ में नहाया हो और सब कुछ बिल्कुल detail में मैंने आपको बताने का वर्सक प्यास किया है और आप लोग भी मुझे लगता है कि काफी मुलब इसमें सहस्ता महसूस कर रहोंगे math के segment को math कुछ भी नहीं है अगर इसको सेददत के साथ देखा जाए तो कम से कम इतना तो हम बहतरिन करी सकते हैं कि हम किसी competition में यह जो segment बहुत महतकूडा करता है बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके math थीन अच्छे होने के काड़ से उसलेक्शन नहीं दे पाते हैं तो कम से कम एक अच्छी स्थिती में हम पहुंच जाएंगे कि हम उसमें जीरो स्थिती में नहीं रहेंगे हम कम से 50-60% questions को अ झाल